हेलो एवरीवन, आज मैं बनाऊंगी chocolate cake. Chocolate cake की frosting भी मैंने घर पर ही बनाई है। सबसे पहले मैं chocolate frosting बनाऊंगी। मैंने एक पैन को गर्म कर लिया है, इसमें मैंने 20 ग्राम रिफाइंड ऑयल और 50 से 60 ग्राम बटर को एक साथ डाल दिया है ताकि बटर जले नहीं। अब मैंने इस पैन में आधा कप मैदा डाल दी है। अब मैं इसे लगातार चलाती रहूँगी ताकि हमारा बटर, ऑयल और मैदा अच्छे से मिक्स हो जाए और अच्छे से भुन भी जाएँ। तीन से चार मिनट के लिए मैं इसको ऐसे ही लगातार चलाती रहूँगी और जब मैदा अच्छे से भुन जाएगी, अब मैं इसमें दो कप दूध डाल दूँगी और इसको अच्छे से मिक्स करूँगी ताकि लम्स ना पड़े। इसके साथ ही मैं इसमें एक कप चीनी भी डाल दूँगी। एक कप दूध मैं इसमें बाद में डालूँगी। अगर मुझे मीठा कम लगेगा तो मैं चीनी भी थोड़ी बाद में ही ऐड करूँगी। अब इसमें मैंने आधी कटोरी Cocoa powder डाल दिया है और इसको मैंने अच्छे से मिक्स करा है ताकि इसमें लम्स ना पड़े और फ्लेम को हमें यहाँ पर लो ही रखना है। इसे हमें जल्दी जल्दी अच्छी तरह से मिक्स करना है। टेस्ट करने पर मुझे मीठा कुछ कम लग रहा था, इसलिए मैंने इसमें आधा कप चीनी और ऐड कर दी है। एक कप दूध भी डाल दूँगी। ये डाल दिया। अब इसको अच्छे से मिक्स कर दूँगी। कंसिस्टेंसी इसकी इस तरह से होनी चाहिए। ये देखें, अब ये बिल्कुल तैयार हो गया। फ्लेम को मैं ऑफ़ कर दूँगी और इसको रूम टेम्परेचर पर आने दूँगी। सेट होने के लिए मैं इसे थोड़ी देर के लिए फ्रिज में रख दूँगी। तब तक मैं cake बना लेती हूँ। cake बनाने के लिए मैंने
आधा कप मैदा ली है, इसको मैंने एक बड़े बर्तन में डाल दिया है। एक कप मैं पिसी हुई चीनी लूँगी। चीनी को मैंने मिक्सी में पीस लिया था।
आधा टीस्पून मैंने इसमें बेकिंग powder डाल दिया है। दो चुटकी मैंने इसमें खाने का सोडा डाल दिया है। एक चुटकी नमक डाल दिया है। दो बड़े चम्मच इसमें मैंने Cocoa powder डाल दिया है। इसको अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब मैंने इसमें आधा कप रिफाइंड ऑयल डाल दिया है। आप तेल की जगह पर मेल्टेड बटर भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने इसमें बटर नहीं डाला, इसलिए मैंने इसमें नमक डाला है। अगर आप बटर डाल रहे हैं तो नमक ना डालें। अब मैं इसमें दो अंडे डाल दूँगी और इसके साथ ही मैं इसमें आधा टीस्पून वेनिला एसेंस भी डाल दूँगी। इसमें एक तिहाई कप दूध भी डाल दूँगी। अब इस सबको मैं अच्छे से मिक्स करूँगी। ये मैं इसको सबको अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब ये इस तरह का हो जाएगा मिक्स होने के बाद।
मैंने इस तरह का स्टील का गोल बर्तन लिया है। तेल से मैंने इसको अच्छे से ग्रीस कर लिया है। आप चाहें तो cake टिन भी यूज़ कर सकते हैं या फिर किसी भी शेप का बर्तन यूज़ कर सकते हैं।
मैंने बटर पेपर को काट कर बर्तन में इस तरह से बिछा दिया है ताकि cake चिपके नहीं और आसानी से निकल जाए। अब मैंने cake के बैटर को इस डोंगे में डाल दिया है। डालने के बाद इसको थोड़ा टैप टैप कर दूँगी ताकि इसमें बबल्स ना बने। मैंने एक पैन लिया है, इसमें मैंने स्टैंड रख दिया है, इसमें एक गिलास मैंने पानी डाल दिया है। पानी उबल जाने पर cake का डोंगा मैं इसमें रख दूँगी और इसको मैं ढक्कन से ढक दूँगी। और ढकने के बाद मैं इसके लिड को लगा दूँगी और लिड में जो छेद है इस पर मैं गीला आटा लगा दूँगी ताकि स्टीम बाहर ना निकले। अब मैंने इसको 45 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे इसी तरह से ही पका लिया है। बीच बीच में मैं चेक करती रहूँगी कि पैन का पानी ना सूखे। अगर पानी कम हो गया है तो आप पानी इसमें और डाल दें। 45 मिनट्स हो चुके हैं। अब मैंने फ्लेम को ऑफ़ कर दिया है और लिड को हटा दिया है। अब मैं इसे चेक कर लेती हूँ cake हमारा अच्छे से पका है कि नहीं पका है। मैंने एक स्टिक से चेक कर लिया है, cake स्टिक पर नहीं चिपका है, इसका मतलब है cake हमारा अच्छे से पक चुका है। ठंडा होने पर मैं cake को डोंगे से बाहर निकाल लूँगी। ये मैंने cake को बाहर निकाल लिया। मैं इसको दो हिस्सों में काट दूँगी। ये मैंने इसको दो बराबर हिस्सों में काट लिया है। अब मैं cake डेकोरेट करने के लिए एक बड़ी थाली रखूँगी, उसके ऊपर मैं एक बड़ा डोंगा रखूँगी, एक प्लेट रखूँगी ताकि मैं cake को अच्छे से घुमा घुमा कर इस पर cream लगा सकूँ। chocolate frosting को मैंने फ्रिज से बाहर निकाल लिया, ये एकदम सेट हो चुकी है। मैंने cake पर इसको इस तरह से डाल दिया है। अब ये प्लास्टिक के चाकू से या नॉर्मल चाकू से आप इसको अच्छे से इस तरह से फैला दें। मैंने इस प्लास्टिक के चाकू से इसको अच्छे से फैला दिया है। अब मैं cake का दूसरा पीस भी इसके ऊपर रख दूँगी। इस पर भी मैं chocolate frosting डाल के अच्छे से फैला दूँगी और इसके साथ ही मैं साइड्स में भी अच्छे से फैला दूँगी और साइडों में भी मैं इस chocolate frosting को अच्छे से लगा दूँगी। मैंने cake के चारों तरफ इस तरह से चाकू से frosting को लगा दिया है ताकि ये एक सार हो जाए। अब cake के बाहरी साइड में मैं जेम्स को इस तरह से लगा दूंगी। मुझे इसके गोल आकार में इस तरह से लगाना है। ये लग के तैयार हो चुका है। अब cake के ऊपर मैं वाइट choco chips इस तरह से डाल दूंगी। मुझे खूब सारे वाइट choco chips इस तरह से डाल देने हैं और इसके साथ ही वाइट choco chips को मैं साइड्स में भी लगा दूंगी। इस तरह से मैं हाथ में वाइट choco chips लेकर साइड्स में भी इस तरह से लगा दूंगी ताकि हमारा पूरा cake वाइट choco chips से कवर हो जाए। अब मैं इसमें choco chips डाल दूंगी।
वाइट choco chips और नॉर्मल choco chips मैं इस तरह से डाल दूँगी और थोड़ा सा प्रेस कर दूँगी ताकि choco chips cake में अच्छे से चिपक जाएं। मैं choco chips डालकर हल्का हल्का इस तरह से उंगलियों से प्रेस करती रहूँगी। अब ये अच्छे से चिपक गए हैं। अब इसको सेट होने के लिए मैं थोड़ी देर के लिए फ्रिज में रख दूँगी। मैंने cake को आधे घंटे के लिए फ्रिज में रखा है। अब मैंने इसको फ्रिज से बाहर निकाल लिया है। अब ये हमारा cake एकदम तैयार है। मैंने इसका एक पीस काट कर आपको दिखा रही हूँ। देखिए कितना अच्छा हमारा cake बनकर तैयार हुआ है। ऐसा लग रहा है जैसे कि अभी हमने बाज़ार से इसको लिया है। cake बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बना है। फ्रेंड्स, आप मेरी chocolate cake की रेसिपी ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thanks for watching.